Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो आज कर रहे हैं हायर सेकेंडरी कक्षा 12 का मुख्य परीक्षा का प्रश्न प्रश्न पत्र जो कि 2022 अर्थात पिछले साल पूछा गया था। चलिए तो क्वेश्चन को आगे करते हैं। स्कीम 70 मार्क्स की है और वही जो पैटर्न है इस वर्ष का, वही पुराने वर्ष का भी पैटर्न था। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं, सात प्रश्न है, सात वैकल्पिक प्रश्न में से हमारे पास पहला प्रश्न आपके पास में, किस उपकरण का उपयोग वोल्टेज नियंत्रण के रूप में किया जाता है? तो वोल्टेज नियंत्रण के रूप में जेनर डायोड का उपयोग किया जाता है। तो उसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है जेनर डायोड। चलिए अगला देखिए, ओमी प्रतिरोध पूछ रहा है कि ओमी प्रतिरोध कौन सा है? तो इनमें से ओमी प्रतिरोध पूछ रहा है कौन सा है? ट्रांजिस्टर है, तांबे का तार है, प्रकाश उत्सर्जक डायोड है या संधि डायोड। देखिए ओमी प्रतिरोध जो होता है वो क्या होता है? धात्विक होता है, और जो धात्विक प्रतिरोध है यहाँ पर केवल कौन सा है? तांबे का तार है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? ओमी प्रतिरोध के रूप में तांबे का तार। चलिए अगला देखिए, संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की नेत्रिका की फोकस दूरी अभिदृश्य की फोकस दूरी से, ओके, नेत्रिका की फोकस दूरी अभिदृश्यक की फोकस दूरी से क्या होनी चाहिए? तो देखिए ने, देखिए अभी नेत्रिका की फोकस दूरी ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है ना, अभिदृश्यक की कम, क्योंकि अभिदृश्यक जो होता है और वैसे फॉर्मूले में आता है F E upon F O, okay, तो आवर्धन बढ़ाने के लिए आपको एफ ओ को क्या करना पड़ेगा? कम करना पड़ेगा। तो आपके पास करेक्ट आंसर इसका कितना होगा? आंसर नेत्रिका की फोकस दूरी अभिदृश्यक से क्या होती है? से अधिक होती है। करेक्ट आंसर होगा इसका टू नंबर, है ना, से अधिक होती है। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक प्रोटॉन में न्यूनतम आवेश, तो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन का आवेश बराबर होता है और प्रोटॉन का न्यूनतम आवेश 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम हुआ करता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन है पॉइंट नंबर, इसका ऑप्शन है थ्री। नेक्स्ट, किसी कुंडली का स्वप्रेरकत्व निर्भर नहीं करता है। देखिए कुंडली का स्वप्रेरकत्व निर्भर नहीं करता है, तो जब आप स्वप्रेरकत्व निकालते हैं तो किस फॉर्मूले से निकालते हैं? देखिए आपको पता है phi equals to L I, okay, phi equals to L I हुआ करता है। तो जब आप यदि यहाँ पर फ्लक्स निकाला करते हैं, स्वप्रेरकत्व निकालते हैं, तो L equal to phi upon I करते हैं। एल इक्वल टू कितना करते हैं? फाई अपॉन आई। उसमें आई से आई कैंसिल हो जाता है, केवल आपके पास में जो बचता है वो एल के रूप में आता है। तो उसमें त्रिज लंबाई आती है, त्रिज्या आती है, है ना, फेरों की संख्या भी आती है, मगर प्रभावी धारा नहीं आती है। तो इसका आंसर होगा ई का सेकंड, मतलब जो स्वप्रेरकत्व होता है और अन्योन्य प्रेरकत्व जो होता है वो कुंडली में प्रवाहित धारा पर निर्भर नहीं करता है, ठीक है। स्वप्रेरकत्व और अन्योन्य प्रेरकत्व जो होता है वो कुंडली में प्रवाहित धारा पर निर्भर नहीं करता है। अगला, ट्रांसफार्मर का सिद्धांत क्या है? ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर काम करता है? दो कुंडली होती हैं तो अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। जितना यहाँ का फ्लक्स होता है वही फ्लक्स घूम करके इधर चला जाता है। तो करेक्ट इसका आंसर क्या है? अन्योन्य प्रेरण। विद्युत चुंबकीय तरंगें किससे उत्पन्न होती है? त्वरित आवेशों से। विद्युत चुंबकीय तरंगें किससे होती हैं? आवेश को अगर त्वरित कर दिया जाए तो विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्पन्न हुआ करती हैं। तो विद्युत चुंबकीय तरंगें जो होती हैं वो त्वरित आवेश से उत्पन्न हुआ करती हैं। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
चलिए, सबसे अधिक आवृत्ति की विद्युत चुंबकीय तरंगे कैसी होती हैं? भाई, गामा जो तरंगे होती हैं, सबसे अधिक आवृत्ति की तरंगे होती हैं गामा तरंगे, ठीक है? गामा तरंगे सबसे अधिक आवृत्ति की धारावाही प्रणालिका किसकी तरह? दंड चुंबक के जैसे व्यवहार करती है। किसके जैसे लिख लो? दंड चुंबक। धारावाही प्रणालिका जो होती है, वो दंड चुंबक की भांति व्यवहार करती है। मीटर सेतु किसके सिद्धांत पर? मीटर सेतु जो है, हट गया सिलेबस से, व्हीट स्टोन के सिद्धांत पर आधारित है। जल के अंदर वायु का बुलबुला, कई बार बता चुके जल के अंदर वायु का बुलबुला अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है। किसके जैसे? अवतल लेंस। नैंड गेट का बुलियन व्यंजक तो नैंड गेट मैंने क्या पढ़ा था? Y equal to A into B ये था एंड और एंड के ऊपर नॉट लगा दो तो बन जाता था नैंड तो y बराबर ए इंटू बी का बार। आकाश के नीला दिखाई देने के कारण क्या है? प्रकाश का प्रकीर्णन है, कम तरंग दैर्ध्य होती है, नीले कलर की सबसे ज़्यादा प्रकीर्णित होती है तो प्रकाश के प्रकीर्णन की वजह से आकाश नीला दिखाई देता है। विद्युत परिपथ में वोल्ट मीटर को सदैव, विद्युत परिपथ में बोल रहा है, विद्युत परिपथ में वोल्ट मीटर को हमेशा किसमें जोड़ते हैं? समांतर यानी पैरेलल में। तो आंसर क्या होगा इसका? समांतर लिख लीजिए। विद्युत परिपथ में वोल्ट मीटर को सदैव समांतर में जोड़ा जाता है। तो पिछले वर्ष के ये थोड़े से अच्छे स्टैंडर्ड लेवल के मुझे लग रहे हैं, जो ऑब्जेक्टिव के साथ साथ यहाँ पे जो आपके फिल इन द ब्लैंक्स यानी कि खाली स्थान जो आए हुए हैं, बढ़िया लग रहे हैं। चलिए अब आते हैं, इसके बाद भरना है हम लोग को कितना, यहाँ पे खंड आ और बा को हमको सुमेलित करना है। चलिए तो एक मिनट आप लीजिए इसको, जल्दी पहले आप सुमेलित करिए, फिर मैं करता हूँ। ओके, तो देखिए खंड आ को खंड बा के साथ हमको सही जोड़ी बनाना है। तो सबसे पहले इस संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता क्या हुआ करती है? तो संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता होती है कितनी? देखिए मिलान कीजिए, पहले का हो जाएगा आपका डी, है ना, फर्स्ट का डी हो जाएगा माइनस, तो याद रख लीजिए minus V zero upon U zero one plus D upon F E, one plus D upon F E, ये होती है संयुक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता। देन इसके बाद में देखिए ब्रूस्टर का नियम, तो ब्रूस्टर का नियम ध्रुवणता के समय, ध्रुवण के समय लगता है, तो प्रकाश के ध्रुवण से इसको मेल कर दीजिए, ये प्रकाश का ध्रुवण है। अवरक्त किरणें, अवरक्त किरणें देखिए, अवरक्त किरणें जो है, अवरक्त किरणें यहाँ पर क्या दिख रहा है ऑप्शन में, अवरक्त किरणों की खोज किसने की थी? तो अवरक्त किरणों की खोज हार्शेल ने की थी। ओके, तो यहाँ पे हार्शेल आ जाएगा। देन बात है इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका मात्रक होता है? ऊर्जा का मात्रक। तो देख लीजिए सबसे लास्ट में बैठा हुआ है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है वो किसका मात्रक है? ऊर्जा का। देन इसके बाद डायनामो, डायनामो क्या करता है? डायनामो जो है विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित है, है ना। डायनामो जो है विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित है, तो डायनामो का फिफ्थ का सी आ जाएगा। देन इसके बाद अमीटर जो है, अमीटर क्या करता है? प्रकाश को, धारा को नापता है, तो धारा मापने का यंत्र क्या होता है? एमीटर होता है। और विद्युत सामर्थ्य, ये देखो भाई विद्युत सामर्थ्य आ चुका है। हम्म, विद्युत सामर्थ्य, सातवां क्वेश्चन जो है विद्युत सामर्थ्य है। तो विद्युत सामर्थ्य, तो मेरे ख्याल से ये इलेक्ट्रिकल पावर है। ओके, विद्युत सामर्थ्य समझ लो, इसको शक्ति बोलते हैं, सामर्थ्य यानी कि शक्ति। हाँ, तो विद्युत शक्ति है, लिखने में ऐसा लिख दिया कि कंफ्यूज हो जाए बच्चे। तो विद्युत सामर्थ्य यानी कि विद्युत शक्ति, और विद्युत शक्ति को किसमें नापेंगे आप? विद्युत शक्ति को आप नापेंगे पावर को किसमें नापेंगे? V into आई में। तो पावर इज इक्वल टू कितना हो जाएगा? V into आई। तो ये भी हो गया डन। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए, अब आपको बताना है कि एक वाक्य में आपको उत्तर देना है, एक वाक्य में आपको यहाँ पे उत्तर देना है। क्वेश्चन नंबर चार से प्रत्येक कथन का उत्तर एक वाक्य में दीजिए। नंबर वन, लेंस की फोकस दूरी लेंस की क्षमता पर किस प्रकार निर्भर करती है? बहुत ही सिंपल है कि भाई P is equal to one upon F होता है, मतलब दूरी जो होती है फोकस दूरी के क्या होती है, व्युत्क्रमानुपाती होती है, यानी कि P is equals to one by F. किस गेट को व्युत्क्रम गेट माना जाता है? किस गेट को व्युत्क्रम गेट? तो इसको जो नॉट गेट होता है उसको व्युत्क्रमक बोला जाता है, यानी इन्वर्टर बोला जाता है, व्युत्क्रम गेट बोला जाता है नॉट गेट को, क्योंकि वन को जीरो कर देता है, जीरो को वन कर देता है। लेंज का नियम किस सिद्धांत पर? लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। ओके, तो आंसर क्या है इसका? ऊर्जा संरक्षण। दहली आवृत्ति क्या है? वह मिनिमम न्यूनतम आवृत्ति जिससे कम जिससे कम आवृत्ति का विकिरण धातु की सतह से प्रकाश इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित ना करवा पाए, है ना, जो कि धातु की सतह से इलेक्ट्रॉन के लिए आवश्यक है, वो दहली आवृत्ति। खगोलीय दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता कैसे बढ़ाई जा सकती है? खगोलीय दूरदर्शी के लिए आवर्धन क्षमता m इक्वल टू कितना होता है? F E upon F O. Okay, F E upon F O का टर्म आता है। तो अगर आपको आवर्धन क्षमता बढ़ाना है तो आप अभिदृश्यक की फोकस दूरी क्या करा के, एक मिनट एक मिनट, थोड़ा सा यहाँ पे कुछ ना कुछ मिस्टेक हो रही है, फॉर्मूला गड़बड़ में लिख रहा हूँ, है ना। कौन सा आपको बोला जा रहा है? आपको बोला जा रहा है खगोलीय दूरदर्शी। तो खगोलीय दूरदर्शी की जो आवर्धन क्षमता बढ़ाई जा सकती है, तो खगोलीय दूरदर्शी का भाई साहब अभिदर्शक तो बड़ा होना चाहिए, क्योंकि उसको बहुत दूर दूर के लाइट्स लेने पड़ते हैं, बहुत बहुत दूर दूर के। तो इसका आंसर जो है एफ ओ बढ़ा करके, यानी फोकस दूरी अभिदर्शक लेंस की इसको बढ़ाना पड़ेगा। ओके, तो इसकी फोकस दूरी कितनी करनी पड़ेगी आपको? अभिदर्शक की फोकस दूरी बढ़ानी पड़ेगी। चलिए अगला, कुचालक माध्य, अच्छा ये कुचालक माध्यम की उपस्थिति का प्रभाव विभव विभव पर क्या पड़ता है? ये तो आप जानते हैं कि V डैश इक्वल टू कितना होता है? V by के। मतलब यदि माध्यम के परावैद्युतांक आप बढ़ाएंगे तो विभव का मान कम होता जाएगा, तो आंसर विभव क्या होता जाएगा? कम होता जाएगा, ठीक है ना। विस्थापन धारा किस कारण उत्पन्न होती है? तो विस्थापन धारणा किसके अंदर? कैपेसिटर के अंदर उत्पन्न होती है, और यह इसलिए उत्पन्न होती है क्योंकि विद्युत क्षेत्र का बदलाव हुआ करता है। ओके, विद्युत क्षेत्र के बदलाव के कारण विस्थापन धारा उत्पन्न होती है। इसको लिखते कैसे हैं इसको? ओके, इसको किस तरीके से लिखा जाता है? तो देखिए आप जानते हैं विस्थापन धारा को लिखने का तरीका क्या बनेगा। हम जानते हैं कि phi is equals to Q by epsilon naught. Okay, phi is equal to Q by epsilon naught हो जाएगा। तो Q is equals to कितना हो जाएगा? Phi into epsilon not. तो d Q by D T is equals to epsilon naught बाहर आ जाएगा d phi by D T. ये विस्थापन धारा हुआ करती है जो विद्युत क्षेत्र में परिवर्तन के कारण जो होती है उत्पन्न हुआ करती है। तो ये हो गया विस्थापन धारा भी क्लियर हो गया। ओके, आंसर देख लीजिए। विद्युत क्षेत्र का समय के साथ परिवर्तन होने के कारण विस्थापन धारा उत्पन्न हुआ करती है। डन। चलिए आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन। अब आ गए हैं दो मार्क्स वाले क्वेश्चन। ओम के नियम की दो सीमाएँ लिखिए। नंबर वन, प्रयोग करते समय तापमान कांस्टेंट होना चाहिए। दूसरा, इसकी भौतिक परिस्थिति में कोई खिंचाव नहीं करना चाहिए, लंबाई चौड़ाई में परिवर्तन नहीं करना चाहिए। किरचॉफ के वोल्टता का नियम क्या होता है? किसी बंद परिपथ में लगाए गए समस्त विद्युत वाहक बल और समस्त विभवांतरों का बीजगणितीय योग कितना हुआ करता है? शून्य हुआ करता है। यस। लारेंज बल क्या होता है? गतिमान आवेश पर चुंबकीय क्षेत्र में लगता हुआ बल F equal to Q V B sine theta जो होता है वो क्या होता है? लारेंज बल होता है। एक एम्पियर को परिभाषित करने के कई तरीके हैं। आप F equal to BIL sine theta से परिभाषित कर दीजिए या I L B sine theta से परिभाषित कर दीजिए। चलिए, एक परावर्तक माध्यम का ध्रुवण कोण, हालाँकि इस बार ध्रुवण पोलराइजेशन यानी कि ध्रुवण हट चुका है सिलेबस से, अपवर्तक कोण का मान ज्ञात कर लीजिए। मैं फॉर्मूला बता देता हूँ। फॉर्मूला होता है mu equal to tan of I P. I P मतलब ध्रुवण कोण। तो यहाँ पर आंसर कितना आएगा? टेन। I P कितना यहाँ पे? Angle of incidence thirty degree है ध्रुवण कोण। तो आंसर आएगा mu equal to tan thirty. Tan thirty कितना होता है? One upon root three. तो यहाँ पर आंसर कितना आना था? One upon root three. चलिए ये हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, विभेदन क्षमता हट गई है, विभेदन क्षमता इसको नहीं करेंगे इस क्वेश्चन को। विद्युत चुंबकीय प्रेरण के लिए फैराडे का दूसरा नियम मैंने बताया था कि जन्म लेने वाले विद्युत वाहक बल जो होता है वो क्या होता है? फ्लक्स में परिवर्तन की दर के समानुपाती होता है d phi by D T. Okay, E is proportional to d phi by D T. ये है विद्युत चुंबकीय प्रेरण का सेकेंड नियम। ठीक है, स्वप्रेरण और अनुप्रेरण में अंतर कल मैंने कई बार बताया, इस अंतर को इसको कर लीजिए कि स्वप्रेरणकत्व में एक कुंडली होती है, अनुप्रेरण में दो कुंडली होती है। स्वप्रेरणकत्व में धारा पहली कुंडली में आती है, विभव भी है ना, आ, कौन सा विभव? स्वप्रेरकत्व विभव जो होता है, स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल पहली ही कुंडली में पैदा होता है, मगर इसमें दूसरी कुंडली में पैदा होता है। सिद्ध कीजिए कि विद्युत क्षेत्र में किसी पृष्ठ के समांतर गुजरने वाला विद्युत फ्लक्स का मान शून्य होता है। देखिए भाई, समांतर कह रहा ना, तो विद्युत क्षेत्र में किसी पृष्ठ के समांतर, अगर पृष्ठ के समांतर रेखाएँ गुजरेंगी तो इसका जो क्षेत्र, इसका जो कोण बनेगा पृष्ठ के साथ कितना बनेगा? 90 डिग्री बनेगा। और आपको पता है कि जो फ्लक्स होता है वो होता है कितना? E D S cos ninety. और कॉस 90 का मान रख दें, कॉस 90 कितना होता है? जीरो होता है, तो आंसर कितना हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। मतलब पृष्ठ के समांतर कोई फ्लक्स नहीं गुजरता है। हाँ, किसी आवेशित चालक के अंदर विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव को स्पष्ट कीजिए। भाई आवेशित चालक है, अंदर विद्युत क्षेत्र तो ज़ीरो होगा, बट विद्युत विभव क्या होगा? विद्युत विभव नियत होगा। कितना होगा विद्युत विभव? जो उसकी सतह पर होगा one by four pi epsilon naught into Q upon R. तो ये होगा इसका विद्युत विभव। खतरे का सिग्नल लाल रंग का होता है क्योंकि लाल रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होती है और तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होने के कारण इसका प्रकीर्णन सबसे कम होता है, मतलब ये बिखरता सबसे कम है, इसलिए खतरे का सिग्नल लाल रंग का होता है। किसी माध्यम का अपवर्तनांक कौन कौन से कारकों पर निर्भर करता है? किसी माध्यम का अपवर्तनांक कौन कौन से कारकों पर निर्भर करता है? तो देखिए माध्यम का अपवर्तनांक तापमान पर भी निर्भर करता है। ओके, माध्यम का अपवर्तनांक तापमान पर पहली चीज निर्भर किया करता है। और सोचिए किस पर निर्भर करेगा माध्यम का अपवर्तनांक? हाँ, प्रकाश की किरण पर निर्भर करेगा, क्योंकि mu is proportional to inversely proportional to lambda. तो दो बताने थे, दो मैंने बता दिए। एक तो तापमान पर निर्भर करता है, दूसरा प्रकाश की किरण के रंग पर निर्भर करता है, है ना। लाल रंग अगर आप लेंगे तो लाल रंग के लिए अपवर्तनांक सबसे कम होता है, और जबकि अगर आप यदि यहीं पर वॉयलेट यानी कि बैगनी कलर ले लेंगे तो बैगनी कलर की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है, और सबसे कम होने के कारण बैगनी कलर के लिए तरंग दैर्ध्य अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा हो जाएगा। यस, ये हो गई दोनों बातें। अगला निरोधी विभव क्या कहते हैं? तो देखिए एनोड पर लगाया गया वह विभव है ना, जिसके कारण प्रकाश विद्युत धारा का मान क्या हो जाए, ज़ीरो हो जाए, शून्य हो जाए, उसको हम बोलते हैं निरोधी विभव। द्रव्य तरंगों के दो गुण, तो द्रव्य तरंगों के दो गुण यहाँ पर आपको बताने हैं। ओके, तो द्रव्य तरंगों के दो गुण, यह द्रव्यमान के साथ संबंधित हुआ करती हैं, है ना। Lambda equal to H upon P इनका आ, क्या होता है, तरंग दैर्ध्य हुआ करता है, तो यह द्रव्यमान के साथ संबंधित होती हैं, ठीक है ना। और एक चीज़ और, इन इसमें हाइजेनबर्ग का नियम भी लगता है कि आप इनकी स्थिति तथा इनके तरंग दैर्ध्य का शुद्ध मापन कभी भी एक साथ नहीं कर सकते हैं। ये भी आप लिख सकते हो यहाँ पे द्रव्य तरंगों के लिए, ठीक है ना। और बाकी आप इसमें लिख दो, द्रव्य तरंगों को डी ब्रॉगली तरंग भी कहा जाता है। द्रव्य तरंगों के बारे में किसने बात करी थी? डी ब्रॉगली ने कही थी, है ना। और इनको lambda upon H by P से इनका तरंग दैर्ध्य दिया जाता है। चलिए अगला देखिए, <clears throat> नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पूछा जा रहा है कि नैंड गेट की सत्यता सारणी बताइए, बताइए और समझाइए। नैंड गेट की आपको सत्यता सारणी बनानी है तो बहुत ही सिंपल काम दे दिया गया आपको। ओके, क्या होता है NAND gate? A into B का कॉम्प्लीमेंट, ए इंटू बी का कॉम्प्लीमेंट। तो यहाँ पे ए और बी दो सिग्नल लीजिए और उसका कॉम्प्लीमेंट कर दीजिए, आपके पास में नैंड गेट की सत्यता सारणी आपके पास में बन जाएगी, ठीक है ना। एन प्रकार के अर्धचालक और पी प्रकार के अर्धचालक में अंतर लिखिए। तो दो प्रकार के अर्धचालक यहाँ पे पास एन प्रकार और पी प्रकार के अर्धचालक आपको पूछे गए हैं, कोई दो अंतर लिखना है, बहुत ही आसान काम है। देखिए अगला पूछा गया है समांतर क्रम संयोजन, प्रतिरोधों का समांतर क्रम संयोजन, बहुत ही आसान काम है ये। तो दो प्रतिरोध आपके पास में जुड़े हुए हैं, एक आर वन है और एक are to है, तो इसका दोनों का प्रतिरोधों का समांतर क्रम संयोजन बना लीजिए, मैंने आपको मेथड बता रखी है, है ना। तो बहुत ही सिंपल तरीके से काम होता है। यहाँ पे करंट आई जाती है और वोल्टेज आपने भी लगा रखा है, तो यहाँ पे भी वी और यहाँ पे भी वी, दोनों पे समांतर सेम वोल्टेज जाएगा और करंट दो पार्ट में टूट जाएगी, तो I equal to I one plus I two. Okay, I equal to कितना बन जाता है, we upon are, ये बन जाता है V upon R one plus V upon R two, और वी और वी को कैंसिल कर दीजिए तो आपके पास में बन जाएगा formula one upon R equal to one upon R one plus one upon R two. चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं। देखिए किसी सेल के विद्युत वाहक बल विभवांतर और आंतरिक प्रतिरोध में संबंध, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है। सेल के विद्युत वाहक बल विभवांतर और आंतरिक प्रतिरोध में संबंध आपको बताना है। क्या फॉर्मूला होता है, V equal to E minus I into R, ठीक है ना, स्मॉल are लेना सॉरी। तो ये आपका का डेरिवेशन आपको बनना चाहिए, इसको कर लीजिए। V equal to E minus I R का डेरिवेशन मैंने करा रखा अपनी मेन क्लासेस में, आप लोग देख सकते हैं ना बने तो। मीटर सेतु का नामांकित चित्र बनाइए, यह सिद्धांत किस सिद्धांत पर काम करता है, कोई दो सावधानी लिखिए। तो ये ये जो क्वेश्चन है इस बार शायद नहीं आएगा क्योंकि मीटर सेतु शायद हमारे सिलेबस से हट गया, फिर भी देख लीजिए। मीटर सेतु का नामांकित चित्र चित्र आप बना लीजिएगा, किस सिद्धांत पर काम करता है, व्हीट स्टोन सिद्धांत पर काम करता है। दो सावधानियां, दो सावधानियां ये है कि इसको लगातार ऑन करके काम नहीं करना चाहिए, नहीं तो मीटर का तार गर्म हो जाता है, ठीक है ना। और जॉकी को बहुत जोरों से इस पर घसीटना नहीं चाहिए, तार को, तार पर जो होती है ना उस पर जॉकी को बहुत जोरों से घसीटना नहीं चाहिए। अगला, विद्युत परिपथ की सहायता से विभव मापी का सिद्धांत लिखना है। तो विद्युत परिपथ की सहायता, पहले विद्युत परिपथ बनाना है, फिर इसके बाद विभव मापी का सिद्धांत क्या बताया गया था आपको, ई प्रोपोर्शनल टू एल, तो ये आपको सिद्धांत बताना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, 15 क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि सरल सूक्ष्मदर्शी और खगोलीय दूरदर्शी में अंतर आपको बताना है। तो सरल सूक्ष्मदर्शी और खगोलीय दूरदर्शी, तो दोनों में आप पहले इनको दोनों को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से पढ़ लीजिए, दोनों के डेरिवेशन डेवलप कर लीजिए और दोनों में अंतर बता देंगे। देखिए सरल सूक्ष्मदर्शी और सर खगोलीय दूरदर्शी में क्या क्या अंतर हो सकते हैं। पहले तो दोनों की आवर्धन क्षमताओं को आप अंतर लिख दीजिएगा, है ना। दोनों की आवर्धन क्षमताओं में आपको पहला चीज अंतर लिख देना है, ठीक ना। देखिए सरल सूक्ष्मदर्शी में जहां अभिदर्शक की फोकस दूरी कम होती है और नेत्रिका लेंस की फोकस दूरी ज़्यादा हुआ करती है, है ना, वहीं आपके पास में जो खगोलीय दूरदर्शी है उसमें अभिदृश्यक की फोकस दूरी बहुत ज़्यादा हुआ करती है। तो इसमें अभिदृश्यक की फोकस दूरी कम लेनी है और इसका अभिदृश्यक की फोकस दूरी ज़्यादा लेनी है। तीसरा अंतर क्या बन जाएगा, सूक्ष्मदर्शी का, सरल सूक्ष्मदर्शी का उपयोग जो हुआ करता है वो नॉर्मल मैग्नीफाइंग ग्लास के तौर पे किया जाता है और इसकी आवर्धन क्षमता बहुत कम होती, बहुत सीमित होती है। परंतु जो खगोलीय दूरदर्शी का उपयोग होता है वो बड़े-बड़े दूरस्थ पिंडों को, खगोल खगोल की चीज़ों को देखने के लिए किया जाता है और इसकी आवर्धन क्षमता जो होती है बहुत ज़्यादा हुआ करती है।
चलिए डन। अगला क्वेश्चन, दो पतले उत्तल लेंस के लिए संयोग की फोकस दूरी के लिए सिद्ध करो। तो भाई सब कुछ नहीं, आपको डेरिवेशन निकालना है। One upon F equal to one upon F one plus one upon F two का आपको डेरिवेशन पहले क्रिएट करना है, ओके। तो दो लेंस लेकर के आपको क्रिएट करना पड़ेगा। One upon F equal to one upon F one plus one upon F two. Then इसके बाद आपको जो है <clears throat> बस हो गया, इसको पैरेलल की फॉर्म में है तो इसको सही करके लिख दो तो आंसर आ जाएगा वही जो ये लोग पूछ रहे हैं। सो कितना आ जाएगा F one plus F two upon F one F two. अब इसको दोनों को आप पलट दोगे सो आपके पास ये डेरिवेशन आ जाएगा। मतलब डेरिवेशन यही करना आपको, कैसे करते हैं इसको मैंने आपको उसमें करा रखा है। सबसे पहले आप यहाँ पे दो लेंस लेते हैं, है ना। दो लेंस के बाद आप दो बार लेंस सूत्र लगाते हैं, याद होगा I think आपको। एक बार थोड़ा सा मैं हिंट कर देता हूँ यदि आपको याद नहीं तो, एक सेकेंड वेट कीजिए। यस, देखिए किस तरीके से करते हैं। आपके पास में दो लेंस हुआ करते हैं, आपके पास में ये एक लेंस है, है ना, और साथ में एक लेंस ले लेते हैं। तो पहले आप पहले लेंस की फोकस दूरी आप F1 मानते हैं, तो फर्स्ट लेंस के लिए आप लेंस सूत्र लगाते हैं। So one upon F one equals to, है ना, one upon U plus one upon V one इस तरीके से बन जाता है। सॉरी, लेंस के लिए तो one upon V minus one upon U, तो वन अपॉन we one और माइनस का वन अपॉन you. दूसरे लेंस के लिए फिर दूसरा लेंस ये जो है ये इसका फाइनल प्रतिबिंब यहाँ बनाता है, तो इसके लिए फिर से आप लिखते हैं one upon F two equals to, तो दूसरे लेंस के लिए क्या रूल बनता है, one upon F T equal to one upon V minus one upon U, तो one upon V minus one upon V one, दोनों को ऐड करके कंबाइंड इक्वेशन बना लेते हैं one upon F one plus one upon F two का, और जो कि इक्वल आता है one upon V minus one upon U के, और आपको पता है कि ये किसके इक्वल होता है, वन अपॉन एफ के। बस बन गया डेरिवेशन, सिंपल हो गया एकदम। और अब इसके बाद इसको सॉल्व करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इस तरीके से हम लोग करते हैं फोकस दूरी, मतलब संयुक्त फोकस दूरी का डेरिवेशन। डन। चलिए <clears throat> अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन अगला आया है, बहुत इजी क्वेश्चन है। कह रहा अपचायी ट्रांसफार्मर में वोल्टेज 11000 वोल्ट से 400 वोल्ट में परिवर्तित हो रहा है। मतलब आपको देखिए V2 कितना दिया गया है, V2 आपको दिया है 400, है ना, और आपको V2 दिया गया है 400 और आपको V1 कितना दिया गया है 11000। मतलब ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। तो आप जानते हैं फॉर्मूला क्या होता है, N two upon N one equal to होता है V two upon V one. और आपको पहले तो आपको जो जो दिया गया है, देखिए कितना दिया है, ये दिया आपको 11000, ये लिख लीजिए। आपको V1 कितना दिया गया है, आपको V1 दिया गया है 440, ये लिख लीजिए। आपको प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या कितनी है, 8000 है। तो प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या कितनी होगी, 8000, ये लिख लीजिए। आपको कह रहा द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या ज्ञात कीजिए, तो यहाँ पर आपको ये ज्ञात करना है, N2 ज्ञात करना है। तो तिर्यक गुणा वगैरह करके निकाल लो, बहुत ही आसान से आ जाएगा। और याद रखना क्योंकि ये स्टेप अप है इसलिए N2 ज़्यादा आएगा N1 से। तो N1 कितना दिया है आपके पास में, 8000, तो ये इससे 8000 से ज़्यादा आएगा, ठीक है। तो चलिए सॉल्व कर लीजिएगा इसको। अगला क्वेश्चन देखिए, अगर किसी कुंडली में चार एम्पियर की धारा प्रवाहित करने पर कुंडली का प्रेरकत्व सौ हेनरी हो तो संचित ऊर्जा। ओहो, कितना सिंपल क्वेश्चन आया है। सिंपल सिंपल केवल मतलब आपको सीधे सीधे फॉर्मूला लगाना और कुछ नहीं करना। क्या होता है फॉर्मूला ऊर्जा का? U equal to half L I square, है ना, हाफ एल आई स्क्वायर. तो बस एल लग दो, एल की वैल्यू कितनी हंड्रेड है, आई की वैल्यू कितनी चार है, स्क्वायर कर दो, आंसर आ जाएगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए <clears throat> पाँच मार्क्स का। लॉजिक गेट क्या है? और एंड नॉर गेट के लिए संकेत बनाओ, सत्य सत्यमान सारणी बनाओ और बुलियन पद लिखो। लियो भाई, तब संकेत बना देता हूं। और का संकेत ये होता है, एंड का संकेत ये होता है और नॉर का संकेत क्या होता है? और लगा करके नॉट लगा दो, ये बन गया नॉर का संकेत। तो संकेत बना दिया। अब इसके बाद आपको क्या बनानी है? सत्यमान सारणी बनानी है। तो तीनों के लिए आप सत्यमान सारणी ए लोगे इनपुट, बी लोगे इनपुट, वाई लोगे आउटपुट, इस तरीके से तीन सारणी बना दीजिएगा। अब इनके कह रहा बुलियन इक्वेशन लिखो, बुलियन पद। बुलियन पद मतलब समीकरण। तो बुलियन पद में समीकरण और का क्या होता था? और का होता था वाई बराबर ए प्लस बी। एंड क्या क्या होता था? Y equal to A into B, A गुणे बी। और नॉर का क्या होता था? नॉर का होता था y equal to A plus B का बार, है ना, ये नॉर का हुआ करता था। तो लॉजिक गेट सारे हो गए। अगला क्या है? पीएन संधि डायोड क्या है? डायोड का अग्र अभिनति के रूप में किस प्रकार उपयोग किया जाता है, समझाइए। तो पीएन जंक्शन डायोड अगर पी प्रकार के सेमीकंडक्टर को अर्धचालक को एन प्रकार के अर्धचालक के साथ क्या कर दिया जाए, साथ इसको जोड़ दिया जाता है, ठीक ना। अगर पी प्रकार के अर्धचालक को एन प्रकार अर्धचालक के साथ जोड़ दिया जाता है तो संधि पर पी के होल किधर जाते हैं, एन की तरफ जाते हैं, और एन के इलेक्ट्रॉन ई की तरफ जाते हैं। इस प्रकार पी और एन प्रकार के कॉम्बिनेशन से, संयोजन से बनने वाला जो युक्ति होती है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम पी एन संधि डायोड कहते हैं। डायोड का अग्र अभिनति के रूप में उपयोग किस प्रकार किया जाता है? अग्रणी अभिनति के रूप में डायोड का उपयोग रेक्टिफायर के रूप में, प्रवर्धक के रूप में किया जाता है, ठीक है ना। तो प्रवर्धक के रूप में किया जा सकता है और आप इसकी प्रॉपर्टी वगैरह बता सकते हैं, यहाँ पर इसका डायग्राम बना बना सकते हैं कि अग्र अभिनति में कुछ इस तरीके की आपकी जाती है कैरेक्टरिस्टिक्स, इसका जो चारित्रिक डायग्राम था इस तरीके से ज़्यादा था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, संधारित्र किसे कहते हैं? <clears throat> समांतर पट संधारित्र की। तो संधारित्र क्या हुआ करती है? आवेश को <clears throat> संरक्षित करना, आवेश को मतलब कलेक्ट करने वाली, ओके, आवेश को कलेक्ट करने वाली युक्ति को बोलते हैं, इकट्ठा करने वाली युक्ति को हम क्या बोलते हैं? संधारित्र बोलते हैं, ठीक है ना, जो आवेश को इकट्ठा कर सके, एक्यूमुलेट कर सके, ठीक है। <clears throat> समांतर प्लेट, समांतर प्लेट संधारित्र की धार, मतलब सं, एक, एक मिनट, एक और चीज है कि संधारित्र वह युक्ति है जिसके कारण आप किसी चालक की धारता बना सकते हो। आवेश को तो इकट्ठा करता ही है, और एक और परिभाषा है कि वह युक्ति जिससे कि किसी चालक की धारता बढ़ाई जा सकती है, उस युक्ति को, उस जुगाड़ को क्या बोलते हैं? संधारित्र कहते हैं। समांतर प्लेट संधारित्र की धारता के लिए व्यंजक बहुत बार कर रखा है, epsilon naught A by D, आप इसको कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन, वैद्युत द्विध्रुव किसे कहते हैं? द्विध्रुव की निरक्षीय स्थिति में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता one by four pi epsilon naught into P upon R cube, आप लोगों को पता होगा।
और निकालने का तरीका भी आपको पता होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस डेरिवेशन को करके जाइए। देखिए पाँच नंबर का आ गया है। अब आप अगर पिछले वर्ष का ब्लूप्रिंट देख लीजिए, जो बच्चे कह रहे हैं कि सर पिछले वर्ष के ब्लूप्रिंट ब्लूप्रिंट बोल रहे हैं, वो देख लीजिए कि क्या ब्लूप्रिंट में ये पिछले साल पाँच नंबर का था और ब्लूप्रिंट में रहा होगा या नहीं रहा होगा, मुझे तो इसकी ना जानकारी नहीं है। बट एक चीज़ देख लीजिए कि यहाँ पर ये पाँच नंबर का था क्या, जबकि सेवेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है पिछले बार का, और यहाँ पर फाइव मार्क्स का ही दे दिया गया है। क्या वैद्युत ध्रुव दे दिया गया है, ठीक है ना। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, एसी जनित्र किसे कहते हैं? एसी जनरेटर। तो एसी जनरेटर प्रत्यावर्ती धारा जनित्र का रेखांकित चित्र बना करके क्रियाविधि का वर्णन कीजिए। तो इसको आप याद कर लीजिए, याद क्या करना है, कुल मिला के आप डायग्राम बनाइए और डायग्राम बनाने के बाद आपको सब कुछ क्लियर होता है। ये किस पर विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर काम करता है, है ना, और इस पर बल लगता है, इस पर बल लगता है, इस पर बल ऊपर की ओर लगेगा, इस पर बल नीचे की ओर लगेगा। इस तरीके से ये कॉइल क्या होती है, घूमना शुरू कर देती है। अब इसके बाद जो जो आपको लगाना होता है उनके लिख दो कि इसमें एक कम्यूटेटर लगा होता है, है ना, इसमें एक स्लिप रिंग लगी होती है, है ना। <clears throat> इसमें जो होता है स्लिप रिंग, इसका एक पैर जो होता है बड़ा होता है और एक पैर जो होता है इसका छोटा होता है, तब ये जनरेट करेगा। यहाँ से ला करके एक्सटर्नल सप्लाई कर दो, इसमें रेजिस्टेंस जोड़ दो, ठीक है ना, और ये हो गया। अब इस तरीके से अगर इसको आप बाहर मोटर से घुमाओगे तो क्या होगा, करंट जनरेट होने लगेगी। आप इसको यदि घुमाओगे तो करंट जनरेट होने लगेगी, करंट जो है बाहर के सर्किट में फ्लो होने लगेगी, ठीक है ना। <clears throat> और इस तरीके से ये बन गया आपका क्या, एसी जनरेटर। तो इसको बस पढ़ना ही काफ़ी है, प्रत्यावर्ती धारा जनित्र को आप पढ़ करके चले जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और इसके, इससे जो वोल्टेज निकलता है वो एसी निकलता है, उसका फॉर्म क्या होता है, ई इक्वल टू, है ना, E equal to N A B.